इस वीडियो के अंदर Realme 8 Pro smartphone के बारे में बात करने वाले हैं अब इस phone का pricing officially यहाँ पे reveal हो चुगा है मतलब यहाँ पे officially confirm हो चुगा है इस phone का pricing यार बहुत ही aggressive है अगर आप लोगों को Realme 8 Pro India के अंदर 6GB 128GB variant 16,999 रुपीज के price point पे देखने को मिलेगा तो क्या आप इस phone को purchase करना चाहोगे क्या आप इस phone को consider करना चाहोगे प्लीज कमेंट करके बताइए इस phone का pricing officially यहाँ पे reveal हो चुगा है इस phone का starting variant 6GB 128GB 16,999 रुपीज के price point पे मिलेगा और यहाँ पे top end variant 8GB 128GB 19,999 रुपीज के price point पे काफी aggressive pricing है इस price point पे इस phone के अंदर media tick के तरप से एक 5G chipset देखने को मिल रहा यार इस phone का ना जितना सामने released इट आ रहा उतने सारे new specs reveal हो रहे है officially यहाँ पे tweeter account पे बहुत सारे new updates reveal हो है और यह specs के related तो यह वीडियो काफ important होने वाला आप लोग के लिए तो without any further ado let's jump into the video स्टार्ट करते हैं यहाँ पे इस phone के performance है क्योंकि यहाँ पे यार एक new update officially confirm हो चुग है mother set के tweeter account पे अब यहाँ पे official है reveal कर दिया गया है कि इस phone के अंदर media tech का dimensity 1200 chipset देखने को मिलेगा जो एक 5G chipset है मतलब यार media tech के तरब से एक new chipset इस phone के अंदर देखने को मिल रहा जो बहुत ही अच्छा chipset है 2.4 GHz पे clock है यहाँ पे एक octa core CPU देखने को मिल रहा अब यहाँ पे 6GB 128GB और 8GB 120 8GB top end variant देखने को मिलेगा मतलब दो variant में आने वाला है realme 8 pro India के अंदर no doubt यहाँ पे performance काफी अच्छा मिलने वाला है क्योंकि media tech के तरब से Dimensity Series में यह एक new chipset है जिसके अंदर ना clock speed भी बहुत ही amazing मिल रहा यहाँ पे LPDDR4 XRAM UFS 3.0 storage का support भी मिलेगा डिस्प्ले के बारे में बात करते हैं तो जैसे कि यहाँ पे officially confirm कर दिया गया कि इस phone के अंदर 120Hz का refresh rate display मिलेगा with super amoled panel 6.7 inch के साथ आने वाला है काफी बड़ा साइस का display तो मिल रहा इस phone के अंदर Full HD Plus के resolution के साथ आने वाला है यहाँ पे display में end display fingerprint scanner मिलेगा जो third generation का होने वाला है यहाँ पे एक flat display मिलेगा मतलब cop display नहीं मिलने वाला है एक flat display मिलेगा जो बहुत ही अच्छा होने वाला है Corning Gorilla Glass का latest production भी मिलेगा और एक single punch hole मिलेगा जो top left corner के अंदर shift किया गया है ऐसे डिस्प्ले काफी amazing होने वाला है क्योंकि यहाँ पे display experience इस phone के अंदर बहुत ही amazing देखने को मिलेगा camera के पारे में बात करते हैं तो जैसे कि यहाँ पे officially confirm हो जुगा है इस phone के अंदर camera में 108MP का quad camera setup मिलेगा जो बहुत ही amazing होने वाला है मतलब एक new design के साथ quad camera setup आने वाला है प्लस यहाँ पे 108MP primary suit है मिल रहा तो Samsung का HM2 sensor है काफी अच्छा image quality ओफर करने वाला है प्लस यहाँ पे second sensor मिलने वाला है 8MP ultra wide angle lens प्लस 2MP depth sensing प्लस 2MP micro sensor पहले के जैसा इस phone के अंदर 3 sensor continue देखने हो मिल रहा पर यहाँ पे primary shooter काफी amazing मिल रहा front camera के बारे में बात करते हैं front में भी बहुत ही बड़ा upgrade है यहाँ पे 44 megapixel selfie camera मिलेगा बैटरी ओ चार्जिंग के बारे में बात करते हैं तो जैसे कि इस phone के अंदर मिलेगा 5000 mAh का बैटरी यहाँ पे officially confirm है यहाँ पे battery wake बहुत ही अच्छा मिलेगा और भी enhance करके मिलेगा और charging के लिए यहाँ पे 50 watt का fast charger मिलने वाला है पर यहाँ पे realme 8 pro 65 watt को भी support करने वाला है charger को अगर आप लोग अपास है पुराना realme 7 pro का तो आप use कर सकते हो पर इस phone के अंदर 50 watt का super dart fast charger मिलेगा in the box प्राइजिंग के बारे में बात करते हैं तो यहाँ पे realme 8 pro का काफी aggressive pricing है यहाँ पे 6GB 128GB 16,999 रुपीज के price point पे देखने को मिल रहा budget के साथ यहाँ पे हम लोग को काफी अच्छा specs मिल रहा इस phone के अंदर मतलब नो डाउट यहाँ एक flexible killer smartphone होने वाला है realme 8 pro इस price point पे यहाँ पे बैस्ट स्मार्टफोन होने वाला है मतलब realme 8 का भी pricing इंडिया के अंदर बहुत ही कम होने वाला है that's it for in this video और release date तो बहुत ही सामने आ चुगा है 24th March तो अगर आप लोगों को यह वीडियो अच्छा लगा तो आप इस वीडियो को लाइक कर दीजे share कर दीजे चैनल पर अगर ना है तो subscribe भी कर लिजे press कर दीजे bell notification आइकन को मैं मिलता हूँ मेरे next वीडियो में